Prince Raj, आपके भाई समस्तीपुर के सांसद बाई इलेक्शन से जीते। यहाँ जिस ड्राइंग रूम में बैठ के हम लोग बातचीत कर रहे हैं, ये अमितेश जी तस्वीर खींच लीजिएगा। रामविलास जी के, आपके सब बुजुर्गों की तस्वीर है मेरे ख्याल से, आपके दादा दादी, रामविलास जी, रामचंद्र जी और पशुपति जी, और रामचंद्र जी के बेटे हैं Prince Raj.
दादी, मझले पापा, छोटे पापा, हाँ
तो जब रामचंद्र जी का निधन हुआ जुलाई 2019 में मेरे ख्याल से, तो उसके बाद बाई इलेक्शन में आपके भाई रामचंद्र जी के बेटे Prince Raj चुनाव जीतते हैं और उसके बाद उनको पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष भी बनाया जाता है।
जी, 2019 में, जी जी,
Prince Raj पे मैं इसलिए भी खास तवज्जो चाहूँगा, एक तो वो वो उन सांसदों में से एक हैं जो अलग हुए। दूसरा, जब मेरी आपसे बिहार विधानसभा चुनाव मुलाकात हुई थी तब आप बड़े भरोसे से कि अच्छा पशुपति पारस जी उतने सक्रिय नहीं दिख रहे, लेकिन प्रिंस इन सब फैसलों में मेरे साथ हैं।
साथ है।
रामचंद्र जी को लेके आप हमेशा बहुत एक्स्ट्रा रेवरेंस के साथ, इज्जत के साथ बात करते थे। Prince Raj पर इल्ज़ाम भी लगे, फिर कहा गया कि वो ब्लैकमेलिंग का मामला है, फिर ये हुआ कि फिर बाद में इस तरह की बातें भी हुई कि नहीं वो आपके एक विशेष सहयोगी के कहने पर ये मामला इतना उलझा और उछला। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ा सा विस्तार से बात करें।
मैं प्रिंस पर आऊँ, मैं रामचंद्र चाचा का एक जिक्र ज़रूर करना चाहूँगा। अगर धरती पर आज की तारीख में, कलयुग में अगर कोई साक्षात, अगर कोई लक्ष्मण का जीता जागता स्वरूप है तो वो रामचंद्र चाचा ही थे।
हम्म हम्म
और मैंने उनसे ज़्यादा समर्पित व्यक्ति परिवार के लिए, भाई के प्रति ऐसे अंधविश्वास वाला व्यक्ति मैंने और कोई नहीं देखा।
हम्म
पापा के रहते हुए जिस तरीके से साई की तरह रामचंद्र चाचा साथ में रहे, पापा की गैर मौजूदगी में जब पापा नहीं होते थे जिस तरीके से वो मम्मी का, मेरा, मतलब मम्मी को कहने के लिए वो भाभी बोलते थे, बट वो मानते उनको माँ से भी बढ़कर थे।
हम्म
शायद उन्होंने अपनी मेरी दादी के साथ इस तरीके से इज्जत और वो नहीं किया हो। और मम्मी के अच्छे दोस्तों में से भी थे।
हम्म
घंटों आना, बैठना, अपने दुख सुख उनके साथ खोलना, मतलब मेरे लिए वो आज की तारीख में मैं देखता हूँ, और जब मैंने इतने धोखे खाए हैं तो शायद उनके जीते जी शायद मैं कभी नहीं समझ पाया, बट अगर आज मैं देखूँ तो शायद मेरे लिए वो भगवान का स्वरूप थे। और अगर आज वो होते तो मुझे नहीं लगता कि परिवार पार्टी में जो परिस्थितियाँ पैदा हुई हैं वो इस तरीके से कभी उनके जीते जी वो कभी ऐसा नहीं होने देते।
हम्म
उनके बेटे ने ऐसा क्यों किया प्रिंस ने, ये मैं भी नहीं समझ पाया, क्योंकि प्रिंस उन्हीं का नहीं मेरे लिए भी वो बेटे की तरह ही था। हम दोनों में कुछ पाँच छः साल का एज डिफरेंस है। और मुझे याद है कि जब मैं कॉलेज में होता था और प्रिंस के वो आखिर के स्कूल के दिन, अ, अभी भी आप देखेंगे गोल मार्केट में इसका स्कूल था, वहाँ पे गार्जियन के तौर पे शायद मेरा ही नाम होगा।
इसकी हर रिपोर्ट कार्ड्स मैंने साइन की, इसकी पीटीए मीटिंग्स में मैं जाता था, चाचा चाची कभी नहीं जाते थे इनकी पीटीए मीटिंग्स में, उसमें मैं जाता था। और बचपन में इसको मैंने पढ़ाया, मेरी बायोलॉजी अच्छी थी, बायो में इसको बैठ के मैं बचपन में इसको पढ़ाता था, मैथ्स में इसको बचपन में बैठ के मैं पढ़ाता था। तो मेरे लिए वो बेटे की तरह था। और आपने हम दोनों को व्यक्तिगत तौर पर भी देखा और आपसे जितनी बार भी जिक्र हुआ आपने वो विधानसभा के भी चुनाव का, मेरा इसके ऊपर वही अंधविश्वास था कि कुछ हो जाए मेरा भाई है, ये मुझे धोखा नहीं देगा। और मुझे मज़ा आता था, मुझे ऐसा लगता था I was living my parenthood with Prince. और जैसे पापा ने जो चीज़ें मेरे साथ की, मैं इसके ऊपर मैं करता होता था। 2014 में जब हम लोग जीत के गए तो पापा मुझे सिखाते थे कि अरे ऐसे जाके क्वेश्चन लगाना है, सामने मार्शल है, ये करना है, वेल में जाके इस तरीके से कर सकते हैं, ये कर सकते हैं। जो जो पार्लियामेंट्री प्रोसेसेस पापा ने मुझे सिखाए वो मैं Prince को सिखाता था 2019 में, क्योंकि तब पापा राज्यसभा में चले गए थे।
हम्म।
तो मैं पापा की भूमिका में अपने आप को देखता था, मैं वो मज़ा आता था। हम लोग आप कभी भी देखेंगे, हम लोग एक प्लेट में खाते थे। कितनी बार हम लोगों को सेंट्रल हॉल में टोका गया Prince और मुझे कि अरे तुम लोग एक साथ ही खा रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो। तो इससे ज़्यादा खूबसूरत हम दोनों का जो रिश्ता था हो नहीं सकता था। और मुझे घमंड था, गर्व था। पार्लियामेंट में जब हम दोनों साथ चलते थे, लोग बोलते थे अरे you look like twin brother, तुम दोनों एक जैसे पहनते ओढ़ते दिखते बोलते हो। मुझे गर्व होता था कि मेरा भाई एक ऐसा है जिसको कि लोग पसंद करते हैं, उसके बारे में अच्छी बातें करते हैं। वो ऐसा कर लेगा भाई, मतलब मैं सबसे ज़्यादा अगर मैं किसी बात को लेकर इमोशनल होता हूँ, टूटता हूँ, दुखी होता हूँ, वो सिर्फ Prince का विषय है। एक लंबा समय हम लोग का भी, हम लोग को साथ बिताना था।
तो आपको उस चिट्ठी से ही पता चला कि Prince भी आपके बागी खेमे में, आपके विरोधी खेमे में चले गए हैं?
हम्म हम्म
उससे पहले आपकी या उस प्रकरण के बाद बातचीत हुई Prince से?
बिल्कुल नहीं। मैं जब बीमार था तो Prince का मुझे ज़रूर बीच में फ़ोन आते थे। The initial days when I was not well, तो इनिशियल डेज़ में मुझे Prince के फ़ोन आते थे। और मुझे याद है जब मेरा तीसरे और चौथे दिन का फीवर था तो उस दिन मेरी Prince से बात हुई थी। एंड because मैं मान के चल रहा था कि मुझे Covid हुआ है, मैं मुझे नहीं था कि टाइफॉइड भी हो सकता है या कुछ, मान के चल रहा था। और सेकेंड वेव में Covid को लेकर कई तरीके की नई बातें पता चली कि भाई तुरंत नहीं रजिस्टर होता है, हाँ, और आर टी पी सी आर में नहीं रजिस्टर होता है।
सिम्टम्स बहुत सारे वेरिएशन जी।
तो Prince ने भी मुझे उस दिन जब चौथे पाँचवें दिन Prince का फ़ोन आया तो ही सेड कि नहीं नहीं भैया Covid ही होगा, आप प्लीज़ आप आइसोलेटेड ही रहिएगा, जैसा पूरा चल रहा है आप वैसे ही रखिएगा। आज मुझे लगता है कि पता नहीं क्या वो मुझे फीड कर रहा था, आप आइसोलेटेड ही रहिएगा। उसने अपनी मदर का, मेरी चाची का उन्होंने उसने उदाहरण दिया, बोलता कि मम्मी का तो नाइन्थ डे जाके पता चला हमको कि उनको Covid हुआ है, क्योंकि मैं तब तक चार बार R T P C R करवा चुका था, मेरा हमेशा नेगेटिव आता था। तो बोलता कि नाइन टेन डे भी जाके कभी कभी पता चलता है। तो मेरी आखिरी बार मेरी उससे बात उसी वक्त हुई एंड he said कि नहीं नहीं भैया आप आइसोलेटेड ही रहिएगा, ध्यान रखिएगा ये वो। और उसके बाद से मेरी Prince से कभी बात नहीं हुई। आज मुझे लगता है कि क्या ये मुझसे फिलर ले रहे थे कि हाँ इसको पक्का इसको Covid ही है ना, अगर है तो ये 20-25 दिन तो ये घर से बाहर निकलेगा नहीं, आइसोलेशन में बाय डिफ़ॉल्ट इसको रहना पड़ेगा। और उस वक्त पीठ पीछे ये सारा षड्यंत्र रचा गया। मैं मानना चाहूँगा कि Prince ने उस दिन सही में मेरे हालचाल के लिए उसको चिंता थी इसलिए फ़ोन किया, बट आज जब मैं सोचता हूँ तो दुविधा आती है मेरे मन में कि क्या वो मुझसे ये जानना चाह रहा था कि मैं आइसोलेशन में हूँ कि नहीं, ताकि ये लोग बाहर निकल कर इस सारे षड्यंत्र को अंजाम दे सकें।
तो हाँ, मेरी आखिरी उससे जब बातचीत हुई और उसके बाद से बल्कि बीच में मुझे लगा भी, क्योंकि मेरा फीवर 103 104 लगभग 18 दिन चला, तो मुझे था भी कि भाई इतने लंबे समय तक, और उस वक्त जब आप फीवर में होते हैं इतना वीकनेस होती है कि किसी से बात करना तो दूर, आपको टीवी में अकेला ही कमरे में लेटा रहता था और मैं आइसोलेशन के मैं एक्चुअल में कोरोना प्रोटोकॉल्स फॉलो कर रहा था। मुझे डर था कि गलती से भी परिवार में किसी और को मेरी वजह से नहीं हो। तो बट उसके बाद फिर Prince का जब फ़ोन नहीं आता था, बीच में एक दो बार मुझे लगा, I thought also कि मैं फ़ोन करता हूँ, मैं मैसेज करता हूँ, बट वीकनेस इतनी थी कि मेरी खुद की हिम्मत नहीं हुई। और उसके बाद the next thing that I came to know was seeing that picture and knowing about the meeting with the honourable speaker.